लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए T V one India live को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा वाहिद। स्वागत है आपका गीत, गजल और कविताओं के एक ऐसे अनूठे कार्यक्रम में जिसका नाम है Waah Ji Waah. आज हमारे साथ साहित्य के ऐसे तीन हस्ताक्षर मौजूद हैं, आप यकीन मानिए जिस वक्त उनके कलम का कलम का जादू सर चढ़कर बोलेगा, आप खुद ब खुद क्या उठेंगे, Waah Ji Waah. तो चलिए आज की इस खूबसूरत महफिल की शुरुआत करते हैं और आवाज़ देते हैं आज के महफिल के पहले कवि, नहीं नहीं पहली कवित्री को। और आज की महफिल की पहली कवित्री हैं वो कवित्री जो पेशे से शिक्षिका हैं, गीत कहती हैं, छंद कहती हैं, गज़ल कहती हैं। मेरी मुराद है पवई मुंबई से पधारी हुई डॉक्टर वर्षा महेश साहिबा। डॉक्टर वर्षा साहिबा, स्वागत है आपका।
श्रृंगार रस की कवित्री हूँ। एक मुक्तक और कविता आपके कदमों में रखती हूँ, सुनिएगा। बांध के बंधन प्रणय का साथ तेरे आ गई, बांध के बंधन प्रणय का साथ तेरे आ गई, तुम अनंताकाश जैसे मैं धरा सी लजा गई, क्या तुम अनंताकाश जैसे मैं धरा सी लजा गई, पाके तुमको पूर्ण से संपूर्ण हो गई हूँ मैं, पाके तुमको पूर्ण से संपूर्ण हो गई हूँ मैं, तुम अथाह सिंधु में सरिता बन समा गई, तुम अथाह सिंधु में सरिता बन समा गई।
वाह क्या बात क्या क्या बात क्या कहने,
और अभी कविता सुनिएगा।
जी, जी।
कविता का शीर्षक है तुम मेरे बसंत हो।
स्वागत है।
मेरे जीवन में, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। तुम मेरी मांग का सिंदूर, तुम मेरी मांग का सिंदूर, मेरे स्नेह का दर्पण, तुम मेरी मांग का सिंदूर, मेरे स्नेह का दर्पण, मेरी प्रतिष्ठा, मेरा मान, मेरा अभिमान, मेरी प्रतिष्ठा, मेरा मान, मेरा अभिमान, समूचे व्यक्तित्व का मापदंड हो, समूचे व्यक्तित्व का मापदंड हो, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो, तुम मेरे बसंत हो।
क्या
और बंद देखिए कि तुम्हारे चेहरे में ढूंढती, तुम्हारे चेहरे में ढूंढती मैं स्वयं का प्रतिबिंब, तुम्हारे चेहरे में ढूंढती मैं स्वयं का प्रतिबिंब, तुम में ही बसते मेरे रात और दिन, तुम्हारे चेहरे में ढूंढती मैं स्वयं का प्रतिबिंब, तुम में ही बसते मेरे रात और दिन।
जी हाँ, हाँ,
गर में सुमन, गर में सुमन तो तुम सुगंध हो, गर में सुमन तो तुम सुगंध हो, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। और अगले बंद की खूबसूरती अगर आप तक पहुंचे तो बताइएगा कि तुमको पाने की तृष्णा में, तुमको पाने की तृष्णा में कभी सती तो कभी सखी तो कभी सावित्री बनती हूँ।
क्या
तुमको पाने की तृष्णा में कभी सती तो कभी सखी तो कभी सावित्री बनती हूँ मैं। प्रीत की यह रीत, प्रीत की यह रीत जीवन पर्यंत हो, प्रीत की यह रीत जीवन पर्यंत हो, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो। और अंतिम पंक्तियां अगर आप तक पहुंचे तो बताइएगा कि परिणीता बनी मैं, परिणीता बनी मैं प्रणय बंधन बांध के तुमसे, परिणीता बनी मैं प्रणय बंधन बांध के तुमसे, अब तो कामना यही है, अब तो कामना यही है कि जीवन की अंतिम यात्रा में भी, अब तो कामना यही है कि जीवन की अंतिम यात्रा में भी तुम्हारा हमारा संग हो, तुम्हारा हमारा संग हो, मेरे जीवन में अशेष अनंत हो, तुम मेरे बसंत हो।
क्या बात है,
तुम मेरे बसंत हो। बेहद शुक्रिया।
तुम मेरे अनंत हो, तुम मेरे वसंत हो, अगर मैं हूँ सुमन तो तुम मेरी सुगंध हो।
क्या बात, वाह।
क्या बात है, ये मुख्तलिफ अंदाज में आपको अपने एहसास की खुशबू से सराबोर कर रही थी डॉक्टर वर्षा महेश साहिबा। दोस्तों, Waah Ji Waah की महफिल में गीत, गज़ल और कविताओं का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Waah Ji Waah.
क्या है समस्या, कौन है जिम्मेदार? नगर सेवक, अधिकारी या सरकार? वार्ड परिक्रमा में खुलेगा भ्रष्टाचार का राज, जब बुलंद होगी आम जनता की आवाज।
नगर सेवक को तो कभी नहीं देखा।
नगर सेवक का भी काम है कि वो यहाँ के उसके नगर में देखे।
डेवलपमेंट तो कहीं पे नजर नहीं आ रहा।
काम बहुत किया है इन्होंने।
वार्ड परिक्रमा पोल खोल।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा। मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं गीत, गजल और कविताओं का एक अनूठा कार्यक्रम जिसका नाम है Waah Ji Waah. यदि आपकी लेखनी में है दम तो टीवी वन इंडिया पर आपको दिखाएंगे हम। तो फिर देर किस बात की, आज ही रजिस्टर कीजिए अपना नाम और अपने साहित्य को दीजिए एक नया मुकाम। रजिस्ट्रेशन के लिए नीचे लिखे नंबर पर संपर्क करें।
ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है गीत गजल और कविताओं के उस अनूठे कार्यक्रम में जिसका नाम है Waah Ji Waah. चलिए आपके मनोरंजन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आवाज़ देते हैं आज की महफिल के दूसरे शायर को, एक ऐसा शायर जो मज़ाहिया शायर जिसकी अपनी एक मुनफरद शिनाख्त है। मेरी मुराद है मीरा रोड मुंबई से पधारे हुए एक बेहतरीन मज़ाहिया शायर मोहतरम जनाब महशर फैज़ाबादी। महशर भाई, स्वागत है आपका।
हज़रात, चार चार लाइनें, चार चार मिसरे तंज़ मज़ा के मुलाज़ा फरमाएं कि मेरे खाने से घबराया बहुत है,
जी आता हो वाह,
मेरे खाने से घबराया बहुत है, वो दावत दे के पछताया बहुत है।
खाने से <laughs> क्या बात है।
मेरे खाने से घबराया बहुत है, वो दावत दे के पछताया बहुत है, और लिफाफा देख कर बोला वो मुझसे, दिया कम है मियाँ खाया बहुत है।
हाँ, <laughs> बहुत ज्यादा, क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे,
क्या बात, क्या बात, बहुत सुंदर,
लिफाफा देख कर बोला वो मुझसे, दिया कम है मियाँ खाया बहुत है।
खाया बहुत है।
एक परोड़ी मुलाज़ा फरमाए कि जलीलो ख्वार होकर हर गली से खूब आया है।
जी आता हो हम्म क्या बात है, क्या बात है,
क्या बात,
जलीलो ख्वार होकर हर गली से खूब आया है, न जाने कौन से नाले में जाके डूब आया है।
क्या बात है,
क्या बात,
क्या बात है, वाह,
जलीलो ख्वार होकर हर तरफ से खूब आया है, न जाने कौन से नाले में जाकर डूब आया है, न जाने कौन से नाले में जाकर डूब आया है।
हाँ हाँ,
मैं जब थाने से लौटा तो पड़ोसन ने कहा मुझसे, बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है,
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे,
क्या बात है, क्या बात
बहारो फूल बरसाओ मेरा महबूब आया है।
क्या बात है।
बहुत बढ़िया।
महशर भाई जवाब नहीं।
हम्म।
बहुत बहुत शुक्रिया। चार चार मिसरे हैं, मुलाजा फरमाएं।
जी।
लोग कहते हैं कि दिल दे दिया है तो नींद नहीं आती है,
हम्म
जी जी
खाना नहीं खाया जाता है। मुलाजा फरमाए चार मिसरे उसके कि दिल के सौदे में आजकल यारो
जी जी जी
हम्म
क्या बताएं कि कितने लोचे हैं।
जी जी हम्म।
हाँ हाँ,
दिल के सौदे में आजकल यारो क्या बताएं कि कितने लोचे हैं, और देखकर सर लगा लो अंदाजा किस कदर हमने बाल नोचे हैं।
क्या बताएं, क्या बात है, क्या बात है, क्या बात है, बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
दिल के सौदे में आजकल यारो क्या बताएं कि कितने लोचे हैं, और देखकर सर लगा लो अंदाजा किस कदर हमने बाल नोचे हैं।
हाँ
बावफा वर्षा जी
जी जी, अता हो,
जी जी बिल्कुल।
कि बावफा बाकमाल है हम लोग,
अता हो, हाँ
क्या बात
बाकफा बावफा बाकमाल बाकी हैं, इश्क की हम मिसाल बाकी हैं।
हाँ हाँ, बाकी है
है, क्या बात है,
क्या बात, क्या बात,
बावफा बाकमाल बाकी हैं, इश्क की हम मिसाल बाकी हैं।
इश्क की, क्या कहने,
हुस्न वालों से कह दो ले जाएं, सर
हाँ हाँ,
हाय हाय,
में दो चार बाल बाकी हैं।
क्या बात, बहुत खूब, बहुत खूब,
वाह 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 वाह, बहुत बहुत अच्छे।
बहुत बहुत। कि नाप रखी है जुबा हमने तेरी कंपास में, नाप रखी है जुबा हमने तेरी कंपास में, अब नहीं आएंगे हरगिज हम तेरी बकवास में।
हाँ हाँ, हाँ
नाप रखी है जुबा हमने तेरी कंपास में, अब नहीं आएंगे हरगिज हम तेरी बकवास में। और रोज एक जोड़ी नई चप्पल तेरे पैरों में है, क्या कोई मस्जिद बनी है तेरे घर के पास में।
वाह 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 वाह, क्या बात है,
बहुत बहुत शुक्रिया। वर्षा वर्षा जी, चार मिसरे आपके लिए, आपके लिए नजर मुलाहिज़ा फरमाएं। चार चार मिसरे मुलाहिज़ा फरमाएं कि दे रहा हूँ हर कदम, हर कदम पर दे रहा हूँ टेस्ट तेरे प्यार में, हर कदम पर दे रहा हूँ टेस्ट तेरे प्यार में, मिल नहीं पाया कभी भी रेस्ट तेरे प्यार में।
वाह।
दे रहा हूँ हर कदम पर टेस्ट तेरे प्यार में, और मिल नहीं पाया कभी भी रेस्ट तेरे प्यार में। और महंगे महंगे गिफ्ट देकर जेब खाली हो गई, और अब कितना करूं इन्वेस्ट तेरे प्यार में,
वाह वाह वाह,
और अब कितना करूं इन्वेस्ट तेरे प्यार में। कि बनके ये सूरत शमशीर लगी रहती है, बनके ये सूरत शमशीर लगी रहती है, मेरे पीछे मेरी तकदीर लगी रहती है। बनके ये सूरत शमशीर लगी रहती है, मेरे पीछे मेरी तकदीर लगी रहती है। और पिट के बीवी से यूं खामोश खड़ा रहता हूँ, जैसे दीवार पे तस्वीर लगी रहती है, जैसे दीवार पे तस्वीर लगी रहती है।
बहुत अच्छे, बहुत
बहुत बहुत शुक्रिया। जैसे दीवार पे तस्वीर लगी रहती है। कि चार मिसरे मुलाहिज़ा फरमाए कि दिखा दिखा के यूं खाने में शान थोड़ी है,
हाँ,
दिखा दिखा के यूं खाने में शान थोड़ी है, मियाँ ये दाल है मुर्गा ये नान थोड़ी है।
क्या बात है।
दिखा दिखा के यूं खाने में शान थोड़ी है, मियाँ ये दाल है मुर्गा या नान थोड़ी है।
हाँ।
और कहाँ कहाँ पड़े जूते, कहाँ कहाँ पड़े जूते, कहाँ कहाँ पे नहीं, कहाँ कहाँ पड़े जूते, कहाँ कहाँ पे नहीं, नशे में धुत था मुझे इतना ध्यान थोड़ी है, नशे में धुत था मुझे इतना ध्यान थोड़ी है।
हाँ। वाह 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 वाह, क्या बात है, बहुत
ऐसा शर्मा जी मुलाहिज़ा फरमाएं, जिससे हमने कभी किसी जमाने में हमने भी इश्क किया था, उसका अंजाम क्या हुआ मुलाहिज़ा फरमाएं कि पर्दे की बात सारे जमाने में ले गई, पर्दे की बात सारे जमाने में ले गई, सारी हकीकतों को फसाने में ले गई।
जी आता हूँ। जी जी जी। हाँ। वाह वाह।
पर्दे की बात सारे जमाने में ले गई, सारी हकीकतों को फसाने में ले गई। और लिखा था एक खत जो बहुत प्यार से उसे जालिम वो खत भी कलमेरा थाने में ले गई।
क्या बात है, थाने में ले गई।
जालिम वो खत भी कल मेरा थाने में ले गई। शोहरतों का जब मेरी सामान होने लग गया,
हाँ।
जी जी,
शोहरतों का जब मेरी सामान होने लग गया, फिल्मी दुनिया का मुझे अरमान होने लग गया।
हम्म
शोहरतों का जब मुझे शोहरतों का जब मेरी सामान होने लग गया, फिल्मी दुनिया का मुझे अरमान होने लग गया। और जब वो मुझसे बेवफाई पर उतारू हो गई, जब वो मुझसे बेवफाई पर उतारू हो गई, मैं भी धर्मेंद्र से कादर खान होने लग गया,
हम्म वाह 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 वाह
क्या बात,
मैं भी धर्मेंद्र से कादर खान होने लग गया।
वाह।
बहुत बढ़िया।
अभी खांसी, अभी नजले के कुछ आसार रहने दे, अभी खांसी, अभी नजले के कुछ आसार रहने दे, दवाओं से अभी मुझको जरा दो चार रहने दे।
हाँ हाँ। वाह,
अभी खांसी, अभी नजले से मुझे दो चार रहने दे, दवाओं से अभी मुझको जरा दो चार रहने दे। और पड़ोसन रोज आती है तबीयत पूछने मेरी, इलाही और कुछ दिन तू मुझे बीमार रहने दे, इलाही और कुछ दिन तू मुझे बीमार रहने दे।
क्या बात, वाह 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 वाह, क्या बात है, क्या बात है।
कर्ज लेने में मैं अव्वल हूँ, समझता क्या है?
हाँ,
कर्ज लेने में मैं अव्वल हूँ, समझता क्या है?
लेने में
बैंक भी मुझसे लरज उठता है, बनिया क्या है?
बढ़िया क्या है।
कर्ज लेने में मैं अव्वल हूँ, समझता क्या है? बैंक भी मुझसे लरज उठता है, बनिया क्या है? और मुफ्त देखो ना हसीनों को लगा कर ऐनक, इश्क में पैंट उतर जाती है, चश्मा क्या है?
हम्म। <laughs>
इश्क में पैंट उतर जाती है, चश्मा क्या है?
चश्मा क्या है जी, हटाओ।
चार मिसरे मुलाहिज़ा फरमाएं कि रिश्ता था, रिश्ता था जिनका झूठ से, जिनकी जबान का, रिश्ता था सिर्फ झूठ से जिनकी जबान का, चश्मो चिराग हूं मैं उसी खानदान का।
आहा, जिनकी जबान का, वाह वाह वाह।
रिश्ता था सिर्फ झूठ से जिनकी जबान का, चश्मो चिराग हूं मैं उसी खानदान का। और बेगम ने पीट पीट के नक्शा बदल दिया, वरना मैं डुप्लीकेट था सलमान खान का,
क्या बात,
<laughs> सलमान खान,
वरना मैं डुप्लीकेट था सलमान खान का।
बहुत बढ़िया,
बहुत अच्छे, बहुत शुक्रिया।
बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत शुक्रिया।
बीबी ने पीट पीट कर नक्शा बदल दिया, वरना मैं भी डुप्लीकेट था सलमान खान का।
डुप्लीकेट था सलमान खान, वाह।
क्या बात है।
बहुत बढ़िया।
ये थे महशर फैज़ाबादी साहब, जो अपने मुख्तलिफ अंदाज में, मज़ाहिया अंदाज में आप सबको अपनी बेहतरीन शायरी से सराबोर कर रहे थे। दोस्तों, Waah Ji Waah की महफिल में गीत, गज़ल और कविताओं का सिलसिला यूं ही जारी रहेगा, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद। आप कहीं मत जाइए, बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए Waah Ji Waah.
क्या है समस्या, कौन है जिम्मेदार? नगर सेवक, अधिकारी या सरकार? वार्ड परिक्रमा में खुलेगा भ्रष्टाचार का राज, जब बुलंद होगी आम जनता की आवाज।
नगर सेवक को तो कभी नहीं देखा।
नगर सेवक का भी काम है कि वो यहाँ के उसके नगर में देखे।
डेवलपमेंट तो कहीं पे नजर नहीं आ रहा।
काम बहुत किया है उन्होंने।
वार्ड परिक्रमा पोल खोल।
दोस्तों नमस्कार, मैं हूं डॉक्टर लक्ष्मण शर्मा। मैं आपके लिए लेकर आ रहा हूं गीत, गजल और कविताओं का एक अनूठा कार्यक्रम जिसका नाम है Waah Ji Waah. यदि आपकी लेखनी में है दम तो टीवी वन इंडिया पर आपको दिखाएंगे हम। तो फिर देर किस बात की, आज ही रजिस्टर कीजिए अपना नाम और अपने साहित्य को दीजिए एक नया मुकाम। रजिस्ट्रेशन के लिए नीचे लिखे नंबर पर संपर्क करें। ब्रेक के बाद एक बार फिर आपका स्वागत है गीत, गजल और कविताओं के उस अनूठे कार्यक्रम में जिसका नाम है Waah Ji Waah. दोस्तों, मैंने हमेशा कहा है और आज फिर दोहरा देता हूं कि जिस वक्त साहित्य की सच्चाई, इल्म की रोशनी और अदब की खुशबू एक गुलदस्ता बनकर आपके दरवाजे पर दस्तक देती है, उस वक्त आपके दरो दीवार खुशबू से मुअत्तर हो जाते हैं और वो खुशबू आपके ज़हन दिल को मुद्दतों तक सराबोर करके रखती है।
क्या बात,
जी जी, क्या बात है।
क्या बात है, बहुत खूब।
आपके मनोरंजन के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं और आवाज़ देते हैं आज की महफिल की तीसरी और आखिरी शायरा, आखिरी कवित्री। मेरी मुराद है एक ऐसी कवित्री जो नवांकुर है, एक ऐसी कवित्री जो खूबसूरत लिखती हैं, गीत पर पकड़ है, छंद पर पकड़ है। मेरी मुराद है खारघर नवी मुंबई से पधारी हुई निरुपमा शर्मा साहिबा को। निरुपमा जी, आपका स्वागत है।
मैं मेरे देश को प्रणाम करती हूँ, मेरे हिंद को प्रणाम करती हूँ अपनी चार पंक्तियों के साथ
जी स्वागत।
जी स्वागत।
कि हिंद की बेटी हूँ,
हम्म
जी जी,
हिंद की बेटी हूँ, धर्म न जाती हूँ, हिंद की बेटी हूँ, धर्म न जाती हूँ, भारत है मेरे दिल में,
क्या बात
वाह
भारत है मेरे दिल में और मैं हिंदी भाषी हूँ, भारत है मेरे दिल में और मैं हिंदी भाषी हूँ।
वाह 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 वाह।
तिरंगा रंग मन का है,
हम्म
जी जी
तिरंगा रंग मन का है, बहता जो रगों में है, और झुक जाते हैं सब मस्तक,
क्या कहने, वाह
जी जी,
झुक जाते हैं सब मस्तक, सजता जब सरों पे है, सजता
बहुत अच्छे
क्या बात है।
जब सरों पे है। और अपनी कुछ पंक्तियाँ और आप लोगों की नज़र करना चाहूँगी
जी, स्वागत है, स्वागत है।
ये इरशाद इरशाद।
कि शब्द ही श्रृंगार मेरे,
हम्म
बिल्कुल,
शब्द ही श्रृंगार मेरे, शब्द ही सब साज हैं,
क्या बात है।
क्या बात है,
बिल्कुल, बहुत बढ़िया बात है।
शब्द ही श्रृंगार मेरे, शब्द ही सब साज हैं, सपनों की उड़ान मेरी,
सपनों की उड़ान मेरी, वाह
क्या बात है, वाह।
सपनों की उड़ान मेरी, शब्द ही परवाज है,
क्या बात है, क्या बात है, बहुत
हाँ,
सपनों की उड़ान मेरी, शब्द ही परवाज हैं।
अच्छे, बहुत अच्छे।
और बैठ मरुथल हिम शिखर सा,
हम्म
क्या बात
बैठ मरुथल हिम शिखर सा, पुलकित होता मेरा मन,
बहुत ही सुंदर,
बहुत अच्छे, बहुत अच्छे,
शब्दों को रचता घड़ता मन, शब्दों को रचता घड़ता मन।
हाँ हाँ,
बहुत सुंदर।
बन पंछी छुआती अंबर,
हम्म
जी जी,
बन पंछी छुआती अंबर, ना पहरा ना कोई बंदिश।
आहा,
क्या बात,
क्या बात, वाह,
बन पंछी छुआती अंबर, ना पहरा ना कोई बंदिश, आसमान के नीले रंग में रंग लेती अपना ये मन, और
वाह वाह,
क्या बात है,
शब्दों को रचता घड़ता मन, शब्दों को रचता घड़ता मन।
बहुत अच्छे
क्या बात है, वाह, अच्छा है, बहुत खूब।
बहुत ही सुंदर, बहुत ही सुंदर।
अब अपनी एक रचना आप लोगों के सामने प्रस्तुत करना चाहती हूँ।
जी, स्वागत है।
स्वागत है।
मेरी रचना का शीर्षक है आंगन।
जी बिल्कुल।
सोचा बुहारूं मन के आंगन को जरा, सोचा बुहारूं मन के आंगन को जरा, अनकही बातों की परतें जम गई हैं।
हम्म वाह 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 वाह,
सोचा बुहारूं मन के आंगन को जरा, अनकही बातों की परतें जम गई हैं, और कुछ तड़प कर आ गई थी नैन तक जो,
हम्म
हम्म
बहुत ही मार्मिक,
कुछ तड़प कर आ गई थी नैन तक जो, बन के नीर कौरों में ही फंस गई हैं।
वाह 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 वाह, बहुत अच्छे,
बहुत ही बहुत ही।
कुछ तड़प कर आ गई थी नैन तक जो,
बहुत अच्छे, हाँ हाँ,
हम्म।
बन के नीर कौरों में ही फंस गई हैं।
वाह,
प्यार के इजहार की वो नरम छुअन,
हम्म
हम्म
प्यार के इजहार की वो नरम छुअन, कई बार मन की खिड़कियों से झांकती है।
हम्म
वाह वाह वाह,
प्यार के इजहार की वो नरम छुअन, कई बार मन की खिड़कियों से झांकती है, और देखकर तुझको मचल जाती तो है,
बहुत सुंदर।
क्या कहने, क्या कहने,
हम्म,
देखकर तुझको मचल जाती तो है वो, पर मूक भाषा ही वो केवल जानती है,
वाह वाह,
क्या बात,
बहुत अच्छे।
पर मूक भाषा ही वो केवल जानती है।
जानती है।
और अब देखिएगा कि देख कर शब्दों की नाहक हेरा फेरी,
हम्म
हम्म
अरे रे,
देख कर शब्दों की नाहक हेरा फेरी, मन ही मन बेकल सी चक्कर काटती है, और फिर पकड़ मन के आंगन का कोई कोना,
हम्म वाह वाह वाह, हम्म
हम्म
और फिर पकड़ मन के आंगन का कोई कोना, बस सिसकती है ना बाहर झांकती, बस सिसकती है ना बाहर झांकती।
फिर पकड़, वाह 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 वाह, बहुत अच्छे,
बहुत सुंदर।
और देख कर बेचैनी फिर से मन की मेरे,
हाँ हाँ,
जी जी।
देख कर बेचैनी फिर से मन की मेरे, जब कुरेदा बचपन वाली तह को मैंने,
आह
वाह वाह वाह,
देख कर बेचैनी
क्या बात है, वाह,
अतीत में।
फिर से मन
हम्म।
हाँ,
की मेरे, जब कुरेदा बचपन वाली तह को मैंने, सोचती थी बिसर गई बस राख ही है,
हम्म।
हम्म सोचती थी
अच्छा।
सोचती थी बिसर गई बस राख ही है, कर रही है धुंधला यूं ही मन को मेरे,
बिखर गया, हाँ,
क्या बात है,
वाह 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 वाह,
बहुत अच्छा, बहुत मार्मिक।
सोचती थी बिसर गई बस राख ही
बहुत अच्छे,
बात ही है।
है, कर रही है धुंधला यूं ही मन को मेरे, पर राख के नीचे दबी थी एक चिंगारी,
हम्म।
क्या बात।
राख के नीचे दबी थी एक चिंगारी और आग बन बाहर आने को तड़प उठी थी।
वाह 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 वाह, अच्छा है,
बहुत खूब, बहुत
राख के नीचे दबी थी एक चिंगारी, आग बन बाहर आने को तड़प उठी थी।
अच्छा है। हम्म
बस बुहारा ऊपर से ही मन का आंगन,
हम्म हम्म।
हम्म,
वाह
बस ऊपर से।
बस बुहारा ऊपर से ही मन का आंगन, फिर कभी फुर्सत में खोलूंगी तहों को,
से ही मन का आंगन।
वाह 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 वाह,
फिर कभी फुर्सत में खोलूंगी तहों को।
क्या बात है, वाह।
धन्यवाद।
बहुत अच्छा। बस बुहारा ऊपर से ही मन का आंगन, फिर कभी फुर्सत में खोलूंगी गहरी तहों को। बहुत खूबसूरत। ये थी निरुपमा शर्मा साहिबा। दोस्तों, हमें उम्मीद ही नहीं, पूरा विश्वास है कि हमने आपके सामने आज जिन दो कवित्रियों और एक मज़ाहिया शायर मोहतरम जनाब महेश्वर फैज़ाबादी साहब को पेश किया, आपने उनकी कविताओं और गज़लों का और गीतों का जी भर के आनंद लिया होगा। हमारी इस महफिल के ज़रिए, Waah Ji Waah की महफिल के ज़रिए हमारी कोशिश है कि ऐसे नवांकुर और नवोदित शायरों को मंच देने की, जो लिखते तो बाकमाल हैं लेकिन उन्हें अपना फ़न का मुजाहरा करने के लिए कोई मंच नहीं मिलते हैं। अगर आपके अंदर भी है ये हुनर, आप भी लिखते हैं बाकमाल और आपकी लेखनी में है दम, तो हमारा आपसे वादा है कि टीवी वन इंडिया पर आपको दिखाएंगे हम। आज की महफिल में बस इतना ही। अगली बार आपसे फिर मुलाकात होगी एक नई महफिल में, नए कवियों, नए शायरों और उनकी नई गीत, गज़ल और कविताओं के साथ। तब तक के लिए हमें दीजिए इजाज़त, लेकिन आप देखते रहिए टीवी वन इंडिया लाइव। नमस्कार।
लेटेस्ट अपडेट्स और ताजा तरीन खबरों के लिए टीवी वन इंडिया लाइव को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकॉन को दबाना मत भूलिए।